हे फ्रेंड्स आज हम बनाएँगे ये फुल फ्लेयर वाला प्लाजो सिर्फ दो मीटर कपड़े में। तो इसके लिए हमें दो मेजरमेंट्स की ज़रूरत है, लेंथ जो कि मेरी 36 इंच है और हिप्स की जो कि मेरी 40 इंचेस है। अब हम कपड़ा निकाल लेते हैं। तो कपड़े के लिए जितना भी आपको अपने प्लाजो की लेंथ चाहिए उसका आप डबल ले लीजिए और उसमें आप चार इंच प्लस कर लीजिए। तो मेरे प्लाजो की टोटल लेंथ होगी 36 इंच, उसका डबल हो जाता है 72 और उसमें मैंने 4 इंच प्लस किया है तो हो जाता है 76 इंचेस। तो यहाँ मेरे पास 76 इंच लंबा कपड़ा है इस तरह, और मैंने उस 76 इंच लंबे कपड़े को इस तरह डबल फोल्ड कर लिया है। तो आप देख सकते हैं ये एक तरफ से खुला है और एक तरफ से फोल्डेड है। और यहाँ से हम अपने प्लाजो की लेंथ निकालेंगे और ये होगा हमारे कपड़े का विड्थ जो कि 40 इंच है। तो अब हम मेजरमेंट शुरू करते हैं। तो मेजरमेंट के लिए सबसे पहले आपका हिप्स का जितना भी मेजरमेंट है उसे आप 4 से डिवाइड करें और उसमें 2 इंच प्लस कर दीजिए। तो मेरे हिप्स की मेजरमेंट है 40 इंच, 40 को मैंने 4 से डिवाइड किया तो हो जाता है 10, 10 में हमने 2 इंच प्लस किया तो हो जाता है 12। तो ये देखिए हमने 12 इंच पे यहाँ पे इस तरह निशान बना दिया है। अब यही निशान हमें दूसरी तरफ बनाना है लेकिन बिल्कुल ऑपोजिट साइड। तो ये देखिए यहाँ भी दूसरी तरफ मैंने 12 इंच का निशान लगा दिया है। अब इन दोनों पॉइंट्स को हम जोड़ देंगे। तो ये स्केल की मदद से ये देखिए इस तरह हम इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। ये देखिए कटिंग हो चुकी है और ये कुछ इस तरह लग रहा है। अब हम इस भाग को उठा के इस भाग के ऊपर रखेंगे। तो ध्यान देके रखें कि जो तिरछा भाग है वो तिरछे भाग की तरफ ही आए और जो सीधा भाग है वो सीधे भाग की तरफ ही हो। ये देखिए ये है सीधा भाग और ये है तिरछा भाग। और अब हम इस जुड़े हुए भाग को भी कट कर लेते हैं। ऊपर से भी इसकी कटिंग कर लेंगे। और कटिंग करने के बाद अब हमारे पास 4 लेयर हो गए हैं। ये देखिए अब हमने ऊपर की तरफ से 2 इंच पे निशान लगाया है और एक स्ट्रेट लाइन दे दी है। तो ये हिस्सा होगा हमारे बेल्ट के लिए। जब हम इलास्टिक डालेंगे तो ये 2 इंच का भाग इस तरह फोल्ड हो जाएगा। अब हम प्लाजो की लेंथ निकालेंगे। तो इस 2 इंच की लाइन से हम नीचे की तरफ अपने लेंथ की मार्किंग करेंगे। तो जितना भी आपको प्लाजो की लेंथ चाहिए उसकी आप मार्किंग यहाँ कर दें। तो यहाँ मैं 36 इंच पे निशान लगा रही हूँ क्योंकि मुझे मेरे प्लाजो की लेंथ 36 इंच चाहिए। अब ये देखिए ये जो तिरछा साइड है यहाँ से भी हमें 36 पे निशान लगाना है और हल्की सी गोलाई देते हुए हमें इसे इधर मोड़ देना है, इस तरह मिला देना है।
ये देखिए, इस तरह हमने मिला दिया। अब हम एक इंच का एक्स्ट्रा कपड़ा लेते हुए नीचे से कटिंग कर देंगे इस तरह। अब इस तरफ से हम क्रॉच एरिया का निशान लगाएंगे। तो जितना भी आपका हिप्स का मेजरमेंट है उसे आप चार से डिवाइड करें और उसमें दो इंच प्लस कर लें। तो यहाँ मेरे हिप्स के हिसाब से आता है बारह इंच, तो इस लाइन से मैंने बारह इंच नीचे निशान दे दिया है। यहाँ से दो इंच अंदर की तरफ निशान देंगे और अब हम इसे ऊपर के पॉइंट से इस तरह तिरछी लाइन दे के मिला देंगे और इस जगह हम गोलाई दे देंगे। तो यहाँ हमारा क्रॉच एरिया तैयार है। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। ये हमारे क्रॉच एरिया की कटिंग भी हो चुकी है। अब ये देखिए, हम इसमें से दो पीस ऊपर के इस तरह उठाएंगे और इस तरह खोल के रखेंगे। अब हम सिलाई देंगे। तो सिलाई के लिए सबसे पहले यहाँ, यहाँ, इधर और यहाँ पे हम सिलाई देंगे। तो ये देखिए, हमने सिलाई दे दी है। तो जो साइड्स हैं वो हमारे सिल चुके हैं दोनों पैरों के और अब हम क्रॉच एरिया की सिलाई दे रहे हैं। तो इस तरह हम इन दोनों भाग को इस तरह उठा के जोड़ते हुए रखेंगे और सिलाई देंगे। तो ध्यान दें, ये जो नीचे की दोनों स्टिच है, दोनों सिलाई है, ये इस तरह आपस में मिलनी चाहिए और फिर हम पीछे की तरफ सिलाई देंगे। तो ये देखिए, हम फ्रंट से शुरुआत करेंगे सिलाई की। तो इसे आप पिन कर लें। पिन करने से आपका काम सफाई से होगा और आसान भी हो जाएगा। तो ये देखिए, अब हम अपनी सिलाई की तरफ पहुंच चुके हैं। तो दोनों पैरों की जो सिलाई है उसे आप इस तरह मिलाते हुए रखें और इस तरह हम सिलाई दे देंगे। और सिलाई देते हुए अब हम पीछे की साइड आ गए हैं। तो अब ये पीछे का साइड भी हम इस तरह इसे जोड़ देंगे। ये देखिए, हमारी सिलाई यहाँ पे ख़त्म हो गई है और ये देखिए हमारी सिलाई कुछ इस तरह लगेगी। अब हम बेल्ट एरिया पूरा करेंगे। तो ये जो दो इंच की हमने लाइन खींची थी, हम इस तरह वहाँ से फोल्ड देंगे और उसके बाद एक छोटा फोल्ड हम नीचे की तरफ देंगे। ये देखिए इस तरह। और अब हम बिल्कुल साइड साइड में सिलाई दे देंगे और यहाँ पे हम एक से डेढ़ इंच का गैप देंगे इलास्टिक डालने के लिए। और उसके बाद हम अपने प्लाजो का नीचे का साइड पूरा करेंगे। तो उसके लिए हमें दो छोटे-छोटे फोल्ड लेने हैं और चारों तरफ सिलाई दे देनी है। तो ये देखिए, सबसे पहले हम बेल्ट का सिलाई दे रहे हैं। तो यहाँ हमें साइड साइड में सिलाई दे देनी है।
और आप अपने इलास्टिक के हिसाब से फोल्ड लें कि आपका जो इलास्टिक की चौड़ाई है वो इसमें चली जानी चाहिए। तो यहाँ पे हमने एक से डेढ़ इंच की जगह छोड़ दी है इलास्टिक डालने के लिए। और अब हम अपने प्लाजो का नीचे का साइड पूरा कर रहे हैं। तो ये देखिए, यहाँ मैंने आधा इंच का डबल फोल्ड लिया है और मैंने सिलाई दे दी है। तो ये देखिए, हमारे प्लाजो का नीचे का साइड पूरा हो गया है और ये इस तरह लग रहा है। और ये है ऊपर का साइड, पूरी जगह हमने सिलाई दी है। और ये जो गैप है यहाँ से हम अपनी इलास्टिक इंसर्ट करेंगे और फिर हम इसको बंद कर देंगे गैप को। और इस तरह हमारा प्लाजो बनके तैयार है। सीधी साइड से ये कुछ इस तरह लगेगा। और ये देखिए, ये है हमारे प्लाजो का ओवरऑल लुक और ये कुछ इस तरह लगेगा। आप देख सकते हो इसे बनाना कितना आसान था और फुल फ्लेयर वाला प्लाजो बना है। साइड से आप देख सकते हैं फुल फ्लेयर आया है और कितना खूबसूरत बना है। तो इस प्लाजो को आप ज़रूर ट्राई करें और मुझे बताएं आपको प्लाजो कैसा लगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और मैं आपसे मिलूंगी अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।